जाओ पकड़ो मेघालय के प्रदेश अध्यक्ष का गर्दन। जाओ पकड़ के लेके आओ उसको बीच सड़क में। भाई खाना बढ़िया है, बेशर्मो। वहाँ माँ नहीं है, वहाँ पीप है, यहाँ गाय है। उत्तर प्रदेश में बुलडोजर की कार्रवाई हो रही है अतीक अहमद के ऊपर। वो कार्रवाई जायज़ है, हम समर्थन कर रहे हैं। ऐसे मोनू मानेसर भी एक गैंगस्टर है, वो बुलडोजर वहाँ क्यों नहीं? मैं एक शर्त पर करता हूँ, फांसी फांसी फांसी।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शारिफ खान। आज की वीडियो में आप देखने वाले हैं कि नासिर और जुनैद की दिन दिहाड़े हत्या करने वाले आरोपी मोनू मानेसर, जिसको राजस्थान पुलिस ने क्लीन चिट दे दी थी, वो देश से फरार हो चुका है। अभी मैं आगे आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूं जिसमें पंडित विजयराज शर्मा, जो कि साधु संत हैं, बहुत ही ज़्यादा चर्चित व्यक्ति हैं, वो सड़कों पर उतर आए हैं nasir junaid की हत्या का इंसाफ के लिए। उनका कहना है कि जिन लोगों ने भी गो तस्करी का उस, उनके ऊपर झूठा आरोप लगाया था, उनको फांसी की सज़ा होना चाहिए और उनके परिवार को एक करोड़ रुपए का सरकार मदद पहुंचाए ताकि जिससे उनके बच्चों का जीवन यापन चल सके। तो चलिए देखते हैं पंडित विजयराज शर्मा जी की ये वीडियो कि क्यों आखिर एक महंत होने के बाद में, एक संत साधु होने के बाद में उन्हें रोडों पे उतरना पड़ा, सड़कों पे उतर करके नासिर और जुनैद को इंसाफ दिलाने के लिए आगे आना पड़ा। तो चलिए पंडित विजयराज शर्मा जी से बात करते हैं और जानते हैं आखिर क्या कुछ चल रहा है इस केस में और इस केस का जो मुख्य आरोपी था जिसको पुलिस ने क्लीन चिट दे दी थी, अब वो देश से फरार हो चुका है, नेपाल पहुंच चुका है। नेपाल में जाकर उसने कैश का ट्रांजैक्शन भी किया है, उसने कुछ पैसे निकाले हैं, इसकी रिपोर्ट भी यहाँ के आला अधिकारियों को मिल चुकी है। तो चलिए जानते हैं पंडित विजयराज शर्मा जी से कि पूरा मामला क्या था, आखिर ये ऐसी क्यों नौबत आई उसको जब उसने कुछ नहीं किया है कि देश छोड़कर नेपाल भागना पड़ा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो।
ये अभी उत्तर प्रदेश में बुलडोजर की कार्रवाई हो रही है अतीक अहमद के ऊपर। वो कार्रवाई जायज़ है, हम समर्थन कर रहे हैं। ऐसे मोनू मानेसर भी एक गैंगस्टर है, इतने हथियार रखता है, उस पर भी वो कार्रवाई बनती है। वो बुलडोजर वहां क्यों नहीं? वो कार्रवाई वहां क्यों नहीं? वो जो आठ आठ आरोपी पकड़े हैं उनके मकान क्यों नहीं तोड़े जा रहे हैं? ये दोहरा चरित्र क्यों? ये सबका साथ सबका विकास वाली बात क्यों नहीं? अतीक अहमद को इनकाउंटर किया जाए।
तो अतीक अहमद तो गैंगस्टर था, मोनू मानेसर गैंगस्टर लगते हैं आपको?
अतीक अगर अतीक अहमद अती, तो इसे क्या कहूं? चुन चुन के मारना, ढूंढ ढूंढ के मार मार पालने के लिए।
आप क्यों गाय लेके जाएंगे? संत क्यों गाय लेके जाएंगे?
मान लीजिए मुझे कोई गाय खरीद के लेके जानी है, अरे क्या मजाक बना रखे हो, क्यों नहीं चाहिए गाय?
तो गाय लेके जाएंगे तो आपको क्या डर है?
भाई हम आपको क्या बता रहे हैं, तो को- जब गाय मिलेगी ही नहीं फिर भी उसके ऊपर सिर्फ नाम थाप ले जाओगे। देखिए एक चीज मैं बता दूं आपको, सब जगह पे एक जैसी कार्रवाई हो। बहुत से ऐसे जब सौ अपराधियों की लिस्ट मांगी गई है यूपी सरकार से तो देव अधिकारियों की
तो मोनू मानेसर का अपराध सिद्ध हो गया क्या?
कितने इनके विधायक भी आरोपित मामलों में है, खुद मुख्यमंत्री के ऊपर तिरपन से चौवन मुकदमे क्यों हटवाए गए? योगी आदित्यनाथ ने हटवाए अपने मुकदमे अपने पास से, क्यों?
नहीं आप मोनू मानेसर आप वहाँ गए आप अब वहाँ बात जा, जाकर भूल तो नहीं कर गए।
आप नहीं नहीं, देखिए एक चीज बता दें आपको,
nasir junaid के यहाँ जाकर आप भूल तो नहीं कर गए।
ना क्यों भूल रहे भाई, बिल्कुल जाएंगे।
अडिग हैं आप समर्थन में।
ये ये तिरंगे की पहचान है, भगवा सफेद हरा, पहचान मिलके तिरंगा बना हम तिरंगे।
हाँ। नहीं लोग आपको टारगेट कर रहे हैं तो क्या उसके बाद आपका मन बदल गया?
देखिए मेरा कोई मन नहीं बदला है, मैं एक सर पर करता हूं फांसी फांसी फांसी, मोनू मानेसर को फांसी, उसकी जांच की जाए, उसको गौ।
हाँ। किसको? गौ रक्षक है मोनू मानेसर कुछ पता है महन जी?
अच्छा मैं आपको चीज, मैं एक चीज बता दूं आपको, गौ रक्षा मतलब क्या? क्या गौ रक्षा मतलब?
जो गौ की सेवा करता हो तस्कर से बचाता हो।
सेवा करता हूं, लेकिन अगर लेकिन उसके लिए एक एप्लीकेशन पुलिस की होती है। देखिए एक चीज मैं बता दूं आपको, पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी किसी के साथ गलत होगा हम जाएंगे, हम पीड़ित उस बेटी के पास भी जाने को तैयार हैं, और होली के बाद हम अपने इलाहाबाद जाएंगे, वहां से कानपुर देहात भी जाएंगे, उस बच्चियों उससे गांव में उस परिवार से मिलने जिसका घर जला दिया गया, उस बूढ़ा अभी भी जिंदा है।
हाँ। हाँ। तो nasir junaid के पास ये महंत क्यों गया? सवाल ये उठ रहा है।
देखिए क्यों नहीं जाएगा भाई, क्यों नहीं जाएगा, क्यों नहीं जा सकता?
हाँ। मतलब लोग कह रहे हैं गौ तस्कर के समर्थन में खड़े हो गए।
मदनी के मदनी के पास मोहन भागवत जा सकते हैं, मैं गांव नहीं जा सकता। मैं आम नागरिक, हिंदुस्तान का नागरिक, इंसानियत के नाते अपने भाइयों का समर्थन करने नहीं जा सकता। क्या मजाक है ये?
तो गौ रक्षक आपके भाई नहीं है क्या?
गौ हिंदुस्तान में सब मेरे भाई, लेकिन जो गलत करेगा वो दोषी है, वो भाई बहन नहीं है। यहाँ रिश्ते निभाने के रिश्ते नहीं आती।
तो सौ गांव मोनू मानेसर के साथ खड़ा है, ये महंत क्यों नहीं खड़ा है?
संविधान
क्या वजह है?
देखिए मैं एक चीज बता दूं आपको, सौ महंत हो, डेढ़ सौ महंत हो, पूरी दुनिया एक साथ अकेला चलना पड़े सही रास्ते में तो मैं अकेला चलने को तैयार हूं, मुझे किसी का साथ नहीं चाहिए।
सौ गांव। अच्छा।
आज अगर आपको कोई भी कार्रवाई करनी है वो संविधान से देश चलेगा। nasir junaid के परिवार से मिलने के बाद आप उसके परिवार में केस दायर करते, मुकदमा होता, जेल जाता, जो होता देखा। आप किसी के परिवार की हत्या करके जिंदा जला देना, ये कहाँ की इंसानियत है? कौन संविधान में लिखा है? ये कौन सी गुंडाई है? जो सौ गांव आपको बता रहे हैं ना, उनको भी समझ में आएगा, उनको भी समझ में आएगा। हाईवे में गाय देखिए आप, हाईवे में गाय देखिए, रोडों पे गाय देखिए, अरे इनको अंदर भैया पालो, इनको सेवा करो, हम आपका साथ देंगे जय सेवा में।
गौ सेवा में।
लेकिन ये लोग बेशर्मी करते हैं। सबसे ज्यादा बी विस्फोट बढ़ा है भाजपा सरकार में। जाओ पकड़ो मेघालय के प्रदेश अध्यक्ष का गर्दन, जाओ पकड़ के लेके आओ उसको बीच सड़क में, जाओ बोलो उसको गाय खाना बढ़िया है, बेशर्मो।
भाजपा की दलाली करने आए हो।
किसने कहा गाय खाना बढ़िया है?
भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मेघालय के, और वहीं बीप के नाम सरकार आ गई।
अच्छा। तो वहाँ बैंड नहीं है ना?
क्यों? अरे वाह, वहाँ माँ नहीं, वाह रे वाह, गाय वही गाय गाय है ना, वहाँ माँ नहीं है, वहाँ बीप है, यहाँ गाय है, वहाँ बीप है, यहाँ गाय है। मतलब यू मतलब यूपी में काट काट, गोवा में खात खात।
माता मानते हैं ना यहाँ लोग। हाँ।
यही वाला मेघालय मेघालय में है। नॉर्थ ईस्ट में गाय चलती है, क्यों नहीं मोनू मानेसर की टीम वहाँ पहुँचती है? क्या हिम्मत है? हम इन सच के साथ है। आप कोर्ट जाइए, केस करिए। मुझे बात जान से मारने, मैं इलाहाबाद जा रहा हूँ, सुरक्षित चला हूँ, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मैं ये वहाँ जाकर खतरा तो मोल ले ही लिया हूँ।
अच्छा मोनू मानेसर के गाँव जाकर घर जाकर।
मोनू मानेसर गाँव में क्यों जाऊँगा, बेशर्मों गाँव क्यों जाऊँगा, जहाँ पीड़ित परिवार से मिलके, तो मुझे कोई डर नहीं है।
अच्छा वहाँ गए आप nasir junaid के घर।
लेकिन हम उत्तर प्रदेश अपनी करेली थाने में एप्लीकेशन डाल देंगे, सुरक्षा की मांग करेंगे। और लेकिन
लोग आपके हिंदुत्व पे सवाल उठाते हैं भगवा पे सवाल उठाते हैं कि ये चुटिया नकली अब आज तो आप टीका लगा लिए।
जिस संत को शास्त्रार्थ करना हो, खुला चैलेंज है। रामदेव को भी, बागेश्वरम वाले बाबा को भी चैलेंज करा ले खुदा मंच में, शास्त्रार्थ करवा ले,
क्या? क्या चैलेंज है? अच्छा।
पता चल जाए कौन हिंदू है कौन हिंदू नहीं है। आए तो
ढोंगी हिंदू हैं आप ढोंगी हिंदू हैं।
आप कहने से थोड़ी ना हो जाएगा, कहने दीजिए।
खाली मुस्लिम मुस्लिम करते रहते हैं।
मैं क्या कह रहा हूँ, मैं हर जगह आप जाके देखिए, मैं भेजता हूँ। मैं जिस दिन ये वीडियो, जिस दिन ये मामला हुआ कानपुर का, मैंने शाम को हमारे अपने बंधु को रोते हुए उस बहन और माँ के लिए, जो कि जिसका मकान कानपुर देहात में तोड़ दिया गया, यूपी कार्रवाई बुलडोजर गरीबों में क्यों होता है? आप अतीक अहमद बुलडोजर चला रहे हैं, लेकिन ये ध्यान दीजिए, यही बुलडोजर की कार्रवाई गरीबों के लिए आतंक बन जाती है, जिसका समर्थन आज पूरा उत्तर प्रदेश कर रहा है। आप वही संपत्ति को बेच दीजिए, आप उस संपत्तियों को बेचिए ना।
नहीं आप इस मुद्दे पे हम फिर बात करेंगे लेकिन हमारा सवाल ये है कि कांग्रेस के कोई बड़े हिंदूवादी नेता नहीं जाते हैं और आप चले गए तो इसके पीछे क्या मतलब कोई कह रहा था?
मैं, मैं नहीं तो पार्टी निकाल देगी, पार्टी निकाल देगी, निकाल दे, पार्टी निकाल दे।
जी मैं यही कहना चाह रहा था। कांग्रेस आपको निकाल बाहर करेगी।
अरे तो गहलोत जी को आज मिला है जाने के लिए, अब कहें गहलोत जी क्या मजाक बना रखे हो? हमारी सरकार जवाब तुमको देना पड़ेगा ना। अगर हम ट्विटर स्पेस में कांग्रेस के प्रवक्ता के तौर पे जाते हैं, ग्राउंड में जाते हैं, तो भाई हमसे तो झूठ नहीं बोला जा सकता, हम झूठ नहीं बोलेंगे। जब हम तक
तो पार्टी विरोध पार्टी विरोधी गतिविधियाँ में आप शामिल हो गए हैं ना?
मैं कह रहा हूं पार्टी विरोधी गतिविधि हो चाहे जो हो, इंसानियत पहले है, पार्टी बाहर में जाए।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जिस तरह से नासिर और जुनैद नामक दो मुस्लिम व्यक्तियों को उनके ऊपर गो तस्करी का आरोप लगाकर उन्हें जिंदा जला दिया जाता है, उनकी हत्या कर दी जाती है, ये कानून को, लॉ एंड ऑर्डर को अपने हाथ में लेने का काम करने वाला क्या अभी तक बचना चाहिए था? जहां दो दो स्टेटों की पुलिस इस केस की छानबीन कर रही है, राजस्थान पुलिस और हरियाणा की पुलिस, उसके बाद भी जो आरोपी हैं उनके ऊपर इतनी बड़ी कोई कार्रवाई नहीं की जाती, जिसमें मुख्य आरोपी है मोनू मानेसर, जो कि गो रक्षक बताया जा रहा था, वो इंडिया छोड़कर नेपाल चला जाता है, वहाँ पर जाकर कैश का ट्रांजैक्शन भी करता है, जब भी उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। अगर मोनू मानेसर का इस केस से कोई लेना देना नहीं है तो उसको देश छोड़ के जाने की क्या ज़रूरत पड़ी? ये बहुत बड़े सवालों के घेरे में आने वाली बात है कि एक व्यक्ति जो अपनी जान से हाथ धो देता है और एक व्यक्ति जिसके छः सात मासूम छोटे बच्चे हैं, उन्हें छोड़कर काम के लिए घर से निकलता है और गो तस्कर का आरोप लगाकर उसको मार दिया जाता है। हालांकि ऐसा कोई भी सबूत नहीं मिला कि वो गो तस्करी कर रहा था या वो गाय को लेकर जा रहा था। इस सब के बीच आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताएं। इंशाल्लाह फिर मिलूंगा इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।